स्वागत है आपका Priyanka Academy में, जहां इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ के चैप्टर फोर साँवले सपनों की याद के बारे में पढ़ेंगे। ये जो पाठ है साँवले सपनों की याद, ये एक व्यक्ति चित्र है जो एक डायरी शैली में लिखा गया संस्मरण है। इसमें प्रसिद्ध पक्षी प्रेमी सालिम अली के व्यक्तित्व का प्रभाव चित्र खींचा गया है। सबसे पहले मैं बता दूं, ये पाठ जो है ये जाबिर हुसैन द्वारा लिखा गया है और उन्होंने ये पाठ नाइनटीन एटी सेवन यानी उन्नीस सौ सत्तासी में जब सालिम अली की मृत्यु हुई उसके बाद उनके बारे में जो अपनी डायरी में लिखा, वहीं से इस पाठ को उठाया गया है और संस्मरण शैली में लिखा गया है। पाठ की ओर बढ़ने से पहले मैं सबसे पहले यही कहना चाहूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट्स सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए पाठ की ओर बढ़ने से पहले इस पाठ के जो लेखक हैं जाबिर हुसैन, उनके बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बातों को जान लेते हैं। फिर हम इस पाठ के शीर्षक की ओर बढ़ेंगे कि इस शीर्षक का नाम ऐसा क्यों है और सालिम अली कौन थे। इस पाठ के जो रचनाकार हैं जाबिर हुसैन, उनका जो जन्म है 1945 में बिहार प्रदेश में हुआ। वे आरंभ से ही देश की सक्रिय राजनीति में रुचि रखते थे। राजनीतिज्ञ होने के साथ साथ वे एक श्रेष्ठ लेखक भी थे। जो जाबिर हुसैन की जो हिंदी की रचनाएं हैं वो निम्नलिखित हैं। डोला बिनी का मज़ार, जो आगे हैं, अतीत का चेहरा, लोगों, एक नदी रेत भरी, ये इनकी हिंदी की प्रमुख रचनाएं हैं। जाबिर हुसैन हिंदी, उर्दू तथा अंग्रेजी तीनों भाषाओं के जानकार हैं। उन्होंने अपने साहित्य में आम आदमी के संघर्षों को प्रकट किया। उनके लेखन में उनके राजनीतिक अनुभव भी सहायक रहे हैं। उन्होंने विशिष्ट व्यक्तित्वों पर डायरियां लिखी हैं। जाबिर हुसैन की भाषा शैली कलात्मक है। उनकी भाषा में संस्कृत के प्रचलित शब्दों के अतिरिक्त उर्दू तथा तद्भव शब्दों की और भी अधिक इंटरेस्ट, रुझान, उनका आकर्षण देखने को मिलता है। एग्जाम्पल यानी उदाहरण के तौर पे देख लेते हैं कि वह इस पाठ में पक्षी को पक्षी नहीं परिंदा कहना अधिक पसंद करते हैं। तो ये थे इस पाठ के लेखक जाबिर हुसैन। अब हम पाठ के कैरेक्टर की ओर बढ़ते हैं। जो चरित्र है जिसके ऊपर ये संपूर्ण पाठ है वो है सालिम अली। सालिम अली जो है एक पक्षी प्रेमी हैं, जिन्होंने पक्षियों के जीवन को बचाने के लिए, उनके संरक्षण के लिए, उनकी स्पीशीज को बचाने के लिए निरंतर संघर्ष किया है। साथ ही साथ जो पाठ का शीर्षक है Sanwale Sapno Ki Yaad, इसकी जो सार्थकता है वो इसी से प्रकट होती है कि यहाँ पे जो जाबिर हुसैन इस पाठ के लेखक है वो बहुत ही दुखी हैं सालिम अली की मृत्यु से, और वो इनके माध्यम से, इस शीर्षक के माध्यम से जो उनकी यादें हैं वो एक सपने की तरह रह गई हैं। उन्होंने जो भी काम किया वो प्रशंसनीय है और जिसको भुलाया नहीं जा सकता। सांवले का मतलब यहाँ पे सांवले रंग की बात हो रही है, गेहूं रंग की, कि अब जो यादें हैं वो सपनों की तरह रह गई हैं, उनको सिर्फ याद ही किया जा सकता है। तो आइए पाठ की ओर बढ़ते हैं। अब संस्मरण उस विधा को कहा जाता है छात्रों जो स्मृतियों के आधार पर होता है।
यादों के आधार पर। तो ये जो साँवले सपनों की याद पाठ है, ये धुंधली यादें बनकर रह गई हैं लेखक के लिए, जाबिर हुसैन जी के लिए, कि साँवले सपनों की याद यानी जो सालिम हुसैन है, एक याद की तरह उनकी रह गई है, उनकी बातों को वो याद कर रहे हैं और उन्हीं स्मृति के आधार पर ये पूरा पाठ प्रस्तुत है। चलिए पाठ की ओर बढ़ते हैं। इस पाठ में क्या है कि जो सालिम अली हैं वो सौ वर्ष की आयु के हो चुके हैं, लगभग आसपास हैं, सौ के पूरे नहीं हो पाए हैं और उसकी उससे पहले ही उनको एक बीमारी हो गई है जिसमें कैंसर भी कहा जा सकता है। कैंसर की वजह से वो सौ वर्ष पूरे यानी क्षति पूरी करने से पहले ही मृत्यु को प्राप्त हो गए। तो यहाँ पर कहा गया है जो सालिम अली एक बहुत बड़े भारत के प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक हैं और यानी उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है पक्षियों की संरक्षण में, उनकी सुरक्षा में सारा जीवन उन्होंने अपना लगा दिया है। और जब वो गए हैं तो ऐसा लग रहा है कि मानो पक्षियों का, यानी जब वो मर चुके हैं तो ऐसा लग रहा है कि पक्षियों का जो हुजूम है, जो पक्षी है, उनको विदा कर रहे हैं। कि सुनहरे पक्षियों के पंखों पर सांवले सपनों का एक झुंड सवार है। कि ऐसे लग रहा है कि अब जो सालिम अली जो मर चुके हैं वो पक्षियों के ऊपर उनकी जो यादें हैं वो रह गई है। वह मौत की मौनवादी में जा रहा है और मौत की मौनवादी में कौन जा रहे हैं? सालिम अली। सालिम अली उसमें सबसे आगे। सालिम अली सबसे आगे क्यों है? क्योंकि वो जा रहे हैं और उनको विदा करने के लिए उनके पक्षी जा रहे हैं। वे सैलानियों की तरह पीठ पर बोझ लादे अंतहीन यात्रा पर चल पड़े। यानी पहले जो उनकी यात्रा होती थी कहीं ना कहीं अंत होता था, उनको घर वापस लौटना होता था, कहीं ना कहीं उनकी खोज जाकर थमती थी, लेकिन अब वो मौत को प्राप्त हो चुके हैं और इस बार अंतहीन यानी कभी खत्म न होने वाली यात्रा पर वो निकल पड़े हैं। इस बार तो वो शहर की भीड़ भाड़ भीड़ भाड़ भरी जिंदगी से आखिर चले ही गए हैं और उनको वैसे भी पक्षियों, जंगलों, इनकी खोजों में ज़्यादा दिलचस्पी थी, उसमें ज़्यादा मज़ा आता था, उनको मनोरंजन मिलता था। और अब वो शहर की भीड़ भाड़ भरी ज़िंदगी से बाहर निकल चुके हैं। कोई उन्हें वापस नहीं लौटा सकता, मानो वो कोई पक्षी हो जो मौत की गोद में जा बसे हो। कि ऐसा लग रहा है कि वो मौत की गोद गोद में जा बसे हैं और पक्षियों का जो झुंड है वो उनको छोड़ने जा रहा है। आगे चल के हम सालिम अली जी के बारे में पढ़ते हैं कि अभी तक यहाँ हमने शुरू किया है कि सालिम अली जी की मौत हो चुकी है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि जो सालिम अली है उनकी सबसे बड़ी चिंता ये थी कि वो इस बात से क्षुब्ध थे कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखते हैं, यानी वो पक्षियों को इंसानों से कंपेयर करते हैं। इंसानों का रहन सहन, खाना पीना आचरण, व्यवहार सब कुछ अलग होता है पक्षियों से, लेकिन इंसान जो है अपने से कंपेयर करता है। लोग जंगलों, पहाड़ों, पत्थरों, झरनों को भी आदमी की यानी नेचर को भी सब इंसान ही समझते हैं कि इस पर हमारा अधिकार है, हम इसको कुछ भी कर सकते हैं। परंतु कोई आदमी पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने मन में रोमांच क्यों नहीं अनुभव करता, यानी उसके अंदर रोमांच का सोता क्यों नहीं फूटता, उसको क्यों वो चीज़ अच्छी नहीं लगती, उसको वो चीज़ क्यों नहीं मन को भाती है। आगे चल के सालिम अली कह रहे हैं कि जैसे कि पता नहीं कब कृष्ण ने वृंदावन में रासलीला रचाई, कब गोप लीला हुई, कब माखन लीला हुई, कब बांसुरी बजी, कब वन विहार किया, ये कोई नहीं जानता कृष्ण के बारे में। हमने सुनी है कथाएं, हमने वेदों में सुना है, हमें वेदों में लोगों ने ज्ञान दिया है, ऋषि मुनियों ने, हमने सुना, हमने अपनी आंखों से नहीं देखा। लेकिन अगर आज भी आप वृंदावन में चले जाएं तो आप ये सारी जो पिक्चर है ना कृष्ण की, ये आपकी आंखों के सामने घूम जाती है कि यहाँ पर कृष्ण ने ये लीला की होगी, यहाँ गोपियाँ होंगी, यहाँ कृष्ण ने बांसुरी बजाई होगी, या अभी जमुना तट के किनारे पर वो बैठकर वंशी बजा रहे होंगे। यानी ये सब चीज़ें आपने महसूस नहीं की, देखी नहीं, लेकिन फिर भी आप इन चीज़ों को जब जाते हैं साक्षात तो आप भी इन चीज़ों को महसूस करते हैं। तो यहाँ पे यही कहा गया है कि पर कि हम वृंदावन या यमुना सांवला देखते हैं तो लगता है कि अभी कोई अचानक आकर बंसी बजाने लगेगा, संगीत का जादू पूरी वाटिका पर छा जाएगा। वृंदावन कभी कृष्ण की बांसुरी के जादू से खाली नहीं हुआ है। यानी सालिम अली भी कृष्ण की ही भांति हैं कि उन्होंने भी पता नहीं कब कब पक्षियों के लिए कार्य कर दिए, लेकिन उनकी प्रशंसा के बारे में, उनके कार्यों के बारे में हमें भी लोगों से सुनने को मिलता है। अब यह सालिम अली के व्यक्तित्व के बारे में बात करेंगे। जो सालिम अली थे ना, वो बहुत ही कमज़ोर काया वाले, यानी फिजिक्स से वो बहुत ही कमज़ोर थे। सौ वर्ष होने ही वाले थे और कुछ ही दिन बचे थे, उससे पहले ही उनको लंबी यात्राओं ने तो थक, थका दिया था, क्योंकि वो ऐसा तो लिमिटेड नहीं था कि सुबह उठना है नौ से पाँच ही जॉब करनी है और वापस आ जाना। उनका तो अंतहीन ही होता था, पता नहीं होता था कब उनका जो यात्रा कब ख़त्म होगी, कब वो वापस आएंगे, और शायद कैंसर के कारण भी मृत्यु को प्राप्त हुए। परंतु अंतिम सांस तक वे पक्षियों की तलाश और सुरक्षा में लगे रहे। उनकी आंखों पर चढ़ी दूरबीन मौत के बाद ही उतरी। दूरबीन पक्षियों को देखने के लिए जिस दूरबीन का उपयोग करते थे, यानी जो पक्षियों के प्रति उनके मन में चिंता थी, वो उनकी मौत के बाद ही खत्म हुई। सालिम अली की नज़रों में दूर तक फैली धरती और झुके आकाश जैसा जादू था। उन्हें प्रकृति में ऐसा हंसता खेलता रहस्य पसरा दिखाई देता था। उन्होंने अपनी दुनिया परिश्रम से बनाई थी। इसमें उनकी पत्नी तहमीना का भी योगदान था। यानी उनको नेचर से इतना प्यार था और नेचर में रहने वाले पक्षियों से बहुत प्यार था और उन्होंने वो दुनिया अपने आप बनाई थी।
पक्षियों के साथ रहना, टाइम स्पेंड करना, उनकी फ़ोटोज़ लेना, उनके बारे में सर्च करना, उनको बचा कर रखना, उनको संरक्षण प्रदान करना, ये सब उन्होंने अपने आप बनाई थी। और साथ ही साथ इस दुनिया में उनके साथ उनकी पत्नी थी जिसका नाम था तहमीना। ये उनकी एक क्लासमेट भी रह चुकी है जो स्कूल में इनके साथ पढ़ती थी। बाद में इन दोनों की शादी हो गई। आगे बढ़ते हैं कि जब पक्षियों की चिंता उन्हें सता रही थी ना, तो एक बार सालिम अली जो थे प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह से मिले थे और उन्होंने वो केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाना चाहते थे। चौधरी चरण सिंह गांव की मिट्टी के जन्मे थे और वो गांव के निवासी थे, तो वो प्रकृति की वैल्यू, नेचर की वैल्यू को अच्छे से समझते थे, इसलिए वे सालिम अली के पर्यावरण सुरक्षा संबंधी बातें सुनकर भावुक हो उठे थे। आज ये दोनों व्यक्ति नहीं रहे। अब देखते हैं कि हिमालय और लद्दाख की बर्फीली ज़मीनों पर जीने वाले पक्षियों की चिंता कौन करेगा। यानी इन दोनों ही व्यक्तियों ने प्रकृति को, चाहे सालिम अली पक्षियों की बात करें या किसी भी, सब नेचर में आता है, और चौधरी चरण सिंह भी गांव से जुड़े व्यक्ति थे, तो वो भी प्रकृति की वैल्यू को जानते थे। तो जब तक वो जीवित थे दोनों, उन्होंने प्रकृति की संरक्षण के लिए बहुत से कार्य किए, लेकिन अब वो नहीं रहे हैं। तो अब देखते हैं कि बाद में अब प्रकृति की संरक्षण के लिए कौन आगे आता है, कौन उसकी सुरक्षा का कार्य करता है। यहाँ पे डी एच लॉरेंस का भी जिक्र हुआ है, उनका भी संस्मरण यानी एक स्मृति हो आई है, उनकी भी एक याद के आधार पर उनकी भी एक उदाहरण दिया गया है कि सालिम अली की आत्मकथा का जो नाम है वो है फॉल ऑफ द स्पैरो। और डी एच लॉरेंस की मृत्यु के बाद उनकी पत्नी फ्रीडा लॉरेंस से प्रार्थना की गई कि जो ये लॉरेंस थे, इनकी जब मृत्यु हुई तो इनकी पत्नी से रिक्वेस्ट की गई कि वे अपने पति के बारे में कुछ लिखे। तो फ्रीडा ने कहा कि मेरे पति के बारे में मुझसे अधिक मेरे छत पर बैठने वाली गोरैया जानती है। लॉरेंस इतना खुला और सीधा सरल इंसान है। यानी उसकी पत्नी ये कहना चाह रही है कि मेरे पति ने मुझसे ज़्यादा पक्षियों के साथ, नेचर के साथ टाइम स्पेंड किया है, तो मुझसे ज़्यादा मेरे छत पे बैठने वाली जो वो गोरैया पक्षी है ना, मेरे पति को वो जानती है। मतलब वो इतने सरल इंसान है ना कि कोई भी उनको समझ सकता है। बचपन में गलती से जो सालिम अली थे, मतलब अब इस इंसिडेंट से आपको पता चल जाएगा कि सालिम अली का पक्षियों के प्रति, प्रकृति के प्रति जो प्रेम उभरा है, उनके संरक्षण की जो जिम्मेदारी उन्होंने ली है, वो किस इंसिडेंट की वजह से ली है। वो इंसिडेंट ये है कि बचपन में गलती से सालिम अली के हाथों से एक गोरैया घायल हो गई थी। यानी उनके पास एक गन थी, शॉटगन, तो वो एक पक्षी उड़ रहा था गोरैया और उसको वो लग गई। उसी दिन से वो पक्षियों में रुचि लेने लगे क्योंकि वो गोरैया घायल होकर गिर गई तो सालिम अली ने ही उसकी केयर की, उसको जो भी था उसका पूरा संरक्षण किया। इस वजह से उनको इंटरेस्ट आया। प्रकृति के रहस्यों को जानने के लिए वे एक से एक ऊंचाइयों को छूने लगे। मानो वे प्रकृति के प्रतिरूप बन गए, यानी वो प्रकृति के लिए ही बन गए। और इस तरीके से उनके अंदर पक्षियों के प्रति प्रेम और संरक्षण की भावना जागृत हुई। सालिम अली निरंतर भ्रमणशील रहे, यानी वो निरंतर घूमते रहे। अखंड यायावर, यायावर का मतलब होता है भ्रमणशील प्रवृत्ति, घूमना फिरना, घूमना फिरना मतलब इंजॉय नहीं, कुछ जानने की इच्छा, क्यूरियोसिटी कि क्या है, कैसे बचाना है, क्या करना है, कैसे नहीं करना, क्या चीज़ों से क्या होगा, ये सब चीज़ें उनके मन में हमेशा दिमाग में चलती थी। उनकी याद करके ऐसा लगता है कि आज भी वह पक्षियों की खोज में निकले हैं और अभी गले में दूरबीन लटकाए खोज नतीजों के साथ लौट आएंगे। यानी यह कहा जा सकता है कि जिस इंसान ने इंसानों से ज़्यादा प्रकृति और पक्षियों के साथ टाइम स्पेंड किया, जाबिर हुसैन अर्थात लेखक को भी ये लगता था कि शायद जब उनकी मृत्यु होगी ना तो उनकी मृत्यु पर कोई आंसू बहाने वाला भी नहीं होगा। लेकिन जब उनकी मृत्यु हुई तो आंसू बहाने वालों की कमी नहीं थी। इंसान के जो कर्म होते हैं, इंसान के जो गुण होते हैं ना, उसके लिए हमें बखान नहीं करना पड़ता कि वो ऐसा था, वो वैसा था। वो इंसानों को दिखता है और उनकी मृत्यु पर बहुत से लोग आए थे शोक जाहिर करने के लिए। तो ये चैप्टर जो है एक संस्मरण है जिसमें मैं आपको बता ही चुकी हूँ, स्मृति के आधार पर होता है। तो जाबिर हुसैन की जो डायरी है उससे ये चैप्टर जो है लिया गया है। और जो जाबिर हुसैन थे सालिम अली की मृत्यु से बहुत ज़्यादा आहत हुए थे और उसी आधार पर ये जो पाठ है संस्मरण प्रस्तुत है।
तो इस प्रकार ये पाठ यहाँ समाप्त होता है। आशा करती हूँ पाठ बहुत अच्छे से समझ आया होगा। तो आइए अब बिना किसी देरी के अब हम इस पाठ के प्रश्नोत्तरों की ओर बढ़ते हैं। तो पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि किस घटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया? जैसा कि हम पहले ही जानते हैं, हम पाठ में पढ़ ही चुके हैं कि एक बार बचपन में सालिम अली की एयरगन से गोरे गोरैया पक्षी जो था वो घायल हो गया, जिसका उन्हें बहुत गिल्ट हुआ, बहुत अफसोस हुआ। इस घटना ने सालिम अली की जीवन को दिशा को ही बदल दिया। वह उस गोरैया की देखभाल करने लगे, उसकी सुरक्षा और खोजबीन में जुट गए, यानी पक्षियों के बारे में छानबीन करने में वो जुट गए। उसके बाद उनकी पूरी रुचि पूरे पक्षी संसार की ओर मुड़ गई और इस तरह वो पक्षी प्रेमी बन गए। दूसरा प्रश्न है, सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने पर्यावरण से संबंधित किन संभावित खतरों का चित्र खींचा होगा कि जिससे उनकी आंखें नम हो गई थी? तो सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी के सामने रेगिस्तानी हवा के गर्म झोंकों और उनके दुष्प्रभावों का उल्लेख किया। यदि इस हवा से केरल की साइलेंट वैली को नहीं बचाया गया तो उसके नष्ट होने का खतरा उत्पन्न हो जाएगा। प्रकृति के प्रति ऐसा प्रेम और चिंता देख उनकी आंखें जो है नम हो गई।
अगला प्रश्न है, लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरी छत पर बैठने वाली गुरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती है। देखिए छात्रों, पाठ अगर आपको अच्छे से समझ आया तो प्रश्न कैसे भी आए, किसी भी भाषा में आए, किसी भी तरीके से भाषा को घुमा फिरा कर दे दिया जाए, अगर आपको पाठ अच्छे से क्लियर है, अगर आपको उसके मेन पॉइंट्स क्लियर है कि सालिम अली कौन है, फ्रीडा कौन है, या फ्रीडा के पति के बारे में पूछा जाए, या आपको चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप बड़ी आसानी से प्रश्नों के उत्तर दे दे सकते हैं। तो प्रश्न भी जो है बुक से ही है, पाठ से ही है। तो उसने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि वो जानती थी कि लॉरेंस को गोरैया से बहुत प्रेम था, यानी वो पक्षियों के बीच ज़्यादा टाइम स्पेंड करता था अपनी वाइफ से ज़्यादा। वह अपना काफ़ी समय गोरैया के साथ बिताते थे, गोरैया भी उनके साथ तरंग साथी जैसा व्यवहार करती थी। उनके इसी पक्षी प्रेम को उद्घाटित करने के लिए उन्होंने ये वाक्य कहा, यानी ये उनके ऊपर कमेंट नहीं था, ये कमेंट था उनके पति के लिए। ये नहीं कि पक्षी जानते होंगे, नहीं, ये कॉम्प्लीमेंट है उनके पति के लिए कि वो मुझसे ज़्यादा पक्षियों के साथ टाइम स्पेंड करते थे, तो मुझसे ज़्यादा जो पक्षी है उनके बारे में जानते हैं। अगला है आशय स्पष्ट कीजिए। पहला है वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक जिंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। तो जो सालिम अली है वो एक पक्षी प्रेमी थे, ठीक उसी प्रकार जो लॉरेंस है वो भी एक पक्षी पक्षी प्रेमी थे। तो यहाँ पे कंपेयर किया गया है कि जो सालिम अली हैं वो भी उन्हीं के प्रतिरूप यानी उन्हीं के जैसे बन गए और ऐसी ज़िंदगी जो पक्षियों की संरक्षण के लिए समर्पित थी। लॉरेंस बनावट से दूर रहकर प्राकृतिक जीवन जीते थे, वह प्रकृति से प्रेम करते हुए उसकी रक्षा के लिए चिंतित रहते थे। इसी तरह सालिम अली ने भी प्रकृति की सुरक्षा और देखभाल के लिए प्रयास करते हुए सीधा एवं सरल जीवन जीना चाहा और जीते रहे। तो इनका प्रतिरूप वो इस तरीके से बन गए कि जो लॉरेंस करते थे, यानी उनकी नकल करना नहीं कि पक्षियों के संरक्षण का काम, उनके लिए टाइम स्पेंड करना, उनके साथ टाइम स्पेंड करना, उनके संरक्षण का काम करना, यही सारे काम सालिम अली भी करने लगे थे। दूसरा है आशय स्पष्ट कीजिए। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। तो यहाँ पे इसका आशय है कि मृत्यु ऐसा सत्य है जिसके प्रभाव स्वरूप मनुष्य सांसारिकता से दूर होकर चिर निद्रा और विश्राम प्राप्त कर लेता है, यानी वो जीवन से मुक्त हो जाता है, हमेशा के लिए सो जाता है, हमेशा के लिए उसको आराम मिल जाता है, उसका हंसना गाना चलना फिरना सब बंद हो जाता है। मौत की गोद में विश्राम कर रहे सालिम अली भी यही स्थिति थी। अब उन्हें किसी तरह से पहली जैसी अवस्था में नहीं लाया जा सकता। आसान भाषा में इसका यही अर्थ है।
तीसरा है, आशय स्पष्ट कीजिए कि सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय अतः सागर बनकर उभरे थे। यानी एक छोटे से एक लिमिटेड बाउंड्रीज नहीं थी, वो एक समुद्र की तरह थी जिसकी कोई बाउंड्रीज नहीं होती और जो काफ़ी बड़ा होता है, जिसका कोई अंत नहीं होता। तो टापू समुद्र में उभरा हुआ एक छोटा सा भूभाग होता है, जबकि सागर अत्यंत विशाल विस्तृत होता है। सालिम अली भी प्रकृति और पक्षियों के बारे में थोड़ी सी जानकारी से संतुष्ट होने वाले नहीं थे। वह इसके बारे में असीमित ज्ञान प्राप्त करके अतः सागर सा बन जाना चाहते थे। पांचवा प्रश्न है कि इस पाठ के आधार पर लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएं लिखिए। तो उनकी पहली विशेषता यह है उनकी भाषा की कि उन्होंने मिश्रित शब्दावली का प्रयोग किया। मिश्रित यानी मिक्स, जैसे इस पाठ में उर्दू, तद्भव और संस्कृत शब्दों का सम्मिश्रण है। लेखक ने उर्दू शब्दों का यहाँ अधिक प्रयोग किया। उदाहरण देख लेते हैं, जिंदगी, परिंदा, खूबसूरत, हुजूम, खामोश, सैलानी, सफ़र, तमाम, आखिरी, माहौल, खुद, ये सारे उर्दू शब्द हैं। साथ ही साथ संस्कृत शब्दों का भी प्रचुरता से प्रयोग किया है, जैसे संभव, अंतहीन, पक्षी, वर्ष, इतिहास, वाटिका, विश्राम, संगीतमय प्रतिरूप। जाबिर हुसैन की शब्दावली गंगा जमुनी है, अर्थात उन्होंने अपनी भाषा में संस्कृत उर्दू का इस तरह प्रयोग किया है कि दोनों सगी बहनें लगती है। अंतहीन संस्कृत का शब्द है और सफ़र उर्दू का। प्रकृति की नज़र, प्रकृति संस्कृत का शब्द है और नज़र उर्दू का। दुनिया संगीतमय, जिंदगी को प्रतिरूप, इन प्रयोगों में एक शब्द संस्कृत का तो दूसरा उर्दू का है। दूसरी विशेषता जटिल वाक्यों का यानी मुश्किल शब्दों का प्रयोग किया उन्होंने, सब मुश्किल वाक्यों का, वे सीधे सरल सीधे वाक्यों का प्रयोग नहीं करते। कलात्मकता उनके हर वाक्य में, जैसे सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है। पता नहीं इतिहास में कब कृष्ण ने वृंदावन में रासलीला रची थी और शोक गोपियों को अपनी शरारतों का निशाना बनाया था। तीसरी विशेषता अलंकारों का प्रयोग है। इन्होंने उपमा, रूपक उनके प्रिय अलंकार है, तो इन्होंने अपनी भाषा में इसका भी प्रयोग किया। उदाहरण देख लेते हैं कि अब तो वह उस वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं, यानी तुलना कर रहे हैं तो उपमा अलंकार। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में टापू बनने की बजाय कथा सागर बनकर उभरे थे। रोमांच का सोता फूटता महसूस कर सकता है, रूपक अलंकार है। भावानुरूप भाषा यानी भावों के अनुरूप जो है भाषा का प्रयोग किया गया है। और जैसे कभी वह छोटे-छोटे वाक्यों का भी प्रयोग करते हैं, आज सालिम अली नहीं है, चौधरी साहब भी नहीं हैं। कभी वह उत्तेजना लाने के लिए प्रश्न शैली का प्रयोग करते हैं, यानी जैसे उनके इमोशंस है उन्होंने अपने भावों के अनुरूप ही भाषा का प्रयोग किया है।
ये उनकी भाषा की विशेषता थी। आगे हम बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न है कि इस पाठ में लेखक ने सालिम अली के व्यक्तित्व का जो चित्र खींचा है, उसे अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए। यही चित्र खींचा है कि सालिम अली एक प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी होने के साथ साथ प्रकृति से भी प्रेम करते थे। हाँ हाँ, हमने पाठ में इस चीज़ को पहचाना है, जाना है, पढ़ा है। एक बार बचपन में उनकी एयरगन से घायल होकर नीले कंठ वाली गोरैया गिरी थी। उनकी हिफाजत और उससे संबंधित जानकारी पाने के लिए उन्होंने जो प्रयास किया, उससे पक्षियों के बारे में उठी जिज्ञासा ने उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया। वे दूर दराज घूम घूम कर पक्षियों के बारे में जानकारी एकत्र कर रहे हैं और उनकी सुरक्षा के लिए चिंतित रहे। वे केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह से भी मिले। वे प्रकृति की दुनिया के अथाह सागर बन गए थे। सातवां प्रश्न है, साँवले सपनों की याद शीर्षक की सार्थकता पर टिप्पणी कीजिए। सार्थकता का मतलब है कि ये जो पाठ का नाम साँवले सपनों की याद रखा गया है, क्या ये अप्रोप्रिएट टॉप मतलब शीर्षक है कि ये पाठ के मतलब को दर्शाता है। साँवले सपनों की याद एक रहस्यात्मक शीर्षक है। इसे पढ़कर पाठक जिज्ञासा से आतुर हो जाता है कि कैसे सपने, किसके सपने, कौन से सपने, ये सपने सांवले क्यों हैं, कौन इन सपनों की याद में आतुर है आदि। सांवले सपने मनमोहक इच्छाओं का प्रतीक है। ये सपने प्रति प्रसिद्ध पक्षी प्रेमी सालिम अली से संबंधित है। सालिम अली जीवन भर सुनहरे पक्षियों की दुनिया में खोए रहे, वह उनकी सुरक्षा और खोज के सपनों में खोए रहे। ये सपने हर किसी को नहीं आते, हर कोई पक्षी प्रेमी में इतना नहीं डूब सकता। इसलिए आज जब सालिम अली नहीं रहे तो लेखक को उन सांवले सपनों की याद आती है जो सालिम अली की आंखों में बसते थे। ये शीर्षक सार्थक तो है, किंतु गहरा और रहस्यात्मक भी है। चंदन की तरह किस किस का इसका अर्थ तथा प्रभाव तक पहुंचा जा सकता है। आठवां प्रश्न है, प्रस्तुत पाठ सालिम अली की पर्यावरण के प्रति चिंता को भी व्यक्त करता है। पर्यावरण को बचाने के लिए आप कैसे योगदान दे सकते हैं? यहाँ पे आपको अपने विचार देने हैं। आप पेड़ पौधे लगा सकते हैं, आप पेड़ पौधों को कटने से बचा सकते हैं। इसमें देखो ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है, फिर भी मैंने इसका आंसर लिख दिया है, बट आप अपने क्या विचार रखते हैं, आप इनसे भी हेल्प ले सकते हैं। साथ ही साथ आपकी क्या सोच है वो आप उसमें भी, जब आपको लगता है कि आप कुछ और ऐड ऑन कर सकते हैं तो वो आप अपने आधार पर भी उसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार इस पाठ के प्रश्न उत्तर भी यहाँ समाप्त होते हैं। आशा करती हूँ पाठ बहुत अच्छे से समझ आया होगा। उसके बाद भी अगर आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत या परेशानी हो, आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट अवश्य करें। साथ ही साथ ये जो क्वेश्चन आंसर है इसके पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन नीचे लिंक में अवेलेबल हो जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें वो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।